चल रही है। अब बात करते हैं Allahabad University के कंस्टिट्यूएंट कॉलेज की। Allahabad University के कंस्टिट्यूएंट कॉलेज में इलाहाबाद डिग्री कॉलेज है और इसमें को एजुकेशन यहाँ पे लड़के और लड़कियाँ दोनों पढ़ते हैं। चौधरी महादेव प्रसाद डिग्री कॉलेज है, यानी कि सीएमपी डिग्री कॉलेज है, यहाँ पर भी को एजुकेशन है, यहाँ पर भी लड़के और लड़कियाँ दोनों साथ ही पढ़ते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं एविन क्रिश्चियन कॉलेज की, जो कि को एजुकेशन है। ये थोड़ा सा ऑटोनॉमस संस्था है, यहाँ स्वायत्त संस्था है और यहाँ पे सेमेस्टर प्रणाली है, यहाँ पे सेमेस्टर वाइज पढ़ाई होती है। बहुत शानदार कॉलेज है। श्यामा प्रसाद मुखर्जी डिग्री कॉलेज यानी कि एसपीएम डिग्री कॉलेज है, ये भी Allahabad University का कंस्टिट्यूएंट कॉलेज है और यहाँ पर भी को एजुकेशन होता है। ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज की बात करें तो यहाँ पर भी को एजुकेशन है, लड़के और लड़कियाँ दोनों पढ़ते हैं। जगत तारण गर्ल्स डिग्री कॉलेज यानी कि Allahabad University का गर्ल्स कॉलेज है, यहाँ पर सिर्फ लड़कियाँ पढ़ती हैं। राजर्षि टंडन महिला महाविद्यालय, ये भी गर्ल्स कॉलेज है, यहाँ पर भी सिर्फ लड़कियाँ पढ़ती हैं। एस एस खन्ना डिग्री कॉलेज, यहाँ पर भी सिर्फ लड़कियाँ पढ़ती हैं। आर्य कन्या डिग्री कॉलेज, यहाँ पर सिर्फ लड़कियाँ पढ़ती हैं। हमीदिया गर्ल्स इंटर कॉलेज, यहाँ पर भी सिर्फ लड़कियाँ पढ़ती हैं। ये सारे अफिलिएटेड कॉलेज Allahabad University के हैं। इलाहाबाद डिग्री कॉलेज में बीए, बीएससी, बीकॉम का कोर्स होता है, साथ ही साथ पीजीईटी के भी कोर्सेज संचालित होते हैं। ये आपने पीजी वाले बच्चे पीजी की सीट लिस्ट में जाके देख लेंगे, बाकी यूजी का मैं बता रहा हूँ। चौधरी महादेव प्रसाद में बीए है, बीएससी है, बीकॉम है, बीए एलएलबी की भी 120 सीटें शायद इस बार है, इसके पहले 150 सीटें थी, इस बार 120 सीटें शायद हुई हैं। इसके साथ साथ BCA, MCA five year integrated course और बीसीए कोर्स है। इवन क्रिश्चियन कॉलेज में बहुत सारे आपको मल्टी डायमेंशन तरीके से आपको कॉम्बिनेशंस मिलते हैं, बायोटेक्नोलॉजी का कॉम्बिनेशन, बायोइन्फॉर्मेटिक्स का कॉम्बिनेशन, जियोलॉजी, जो भी बहुत शानदार कॉलेज है। यहाँ पे बीए, बीएससी, बीकॉम और इसके साथ साथ प्रोफेशनल कोर्सेज भी एक आध संचालित होते हैं। कहाँ पे? इवन क्रिश्चियन कॉलेज में। बाकी पीजी का कोर्स भी यहाँ पर होता है। एसपीएम डिग्री कॉलेज में बीए, बीएससी, बीकॉम का कोर्स संचालित होता है। ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज में बीए, बीएससी, बीकॉम, बीवॉक और बीए एलएलबी का कोर्स संचालित होता है ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज में। जगत तारण गर्ल्स डिग्री कॉलेज में बीए और बीकॉम की क्लासेस चलती हैं। यहाँ पे सिर्फ दो ही कोर्स हैं, बीए और बीकॉम। राजर्षि टंडन महिला महाविद्यालय में शायद बीए ही मैं जानता हूँ, मेरे संज्ञान में है, शायद बीकॉम भी होगा, लेकिन बीए के लिए मैं एकदम कंफर्म हूँ, राजर्षि टंडन महिला महाविद्यालय में बीए कोर्स है। एस एस खन्ना डिग्री कॉलेज में बीए, बीएससी, बीकॉम और बीए एलएलबी चारों कोर्स संचालित होते हैं। यहाँ पर बीए एलएलबी की भी सीटें हैं, जो भी सिर्फ लड़कियों का कॉलेज है, यहाँ पे सिर्फ लड़कियाँ ही जाएँगी जहाँ गर्ल्स कॉलेज लिखा है। आर्य कन्या डिग्री कॉलेज में बीए और बीकॉम का कोर्स संचालित होता है, ये भी Allahabad University का अफिलिएटेड गर्ल्स कॉलेज है। और हमीदिया गर्ल्स डिग्री कॉलेज में भी बीए होता है, इतना मुझे कंफर्म क्लियर पता है, बाकी आप लोग देख लीजिए। ये सारी बातें तो हमने इस वीडियो के माध्यम से की। अब इसी के साथ साथ हम बात कर लेते हैं कि Allahabad University की जो काउंसलिंग होनी है वो कहाँ कहाँ काउंसलिंग किस किस मोड में होगी। चाहे वो CUET UG की काउंसलिंग तो आपके मेन पोर्टल से होगी, साथ ही साथ जब कॉलेज की बारी आएगी, जब कॉलेज की कट ऑफ बनेगी CUET UG में, तब उसकी काउंसलिंग ऑनलाइन होगी कि ऑफलाइन होगी। और पीजी के कोर्स की भी काउंसलिंग जहां पे ऑनलाइन होगी वहां पे ऑनलाइन पीजी का भी कोर्स की काउंसलिंग होगी। तो इस वीडियो में हम ये भी डिस्कस कर लेंगे कि कहाँ पे काउंसलिंग कैसे होने वाली है। इलाहाबाद डिग्री कॉलेज में जो काउंसलिंग होती है वो ऑफलाइन काउंसलिंग होती है, यानी कि जब कट ऑफ इलाहाबाद डिग्री, देखिए Allahabad University के मेन कैंपस की जो काउंसलिंग है वो पूर्णतः ऑनलाइन काउंसलिंग है। CUET UG में आपको ऑनलाइन काउंसलिंग करवाना है घर बैठे बैठे, और पीजी कोर्सेज में आपको ऑनलाइन एडमिशन लेना है। इसके साथ साथ फिर आपका फिजिकल वेरिफिकेशन बाद में होगा, जो आपको कैंपस में आके करवाना होगा, उसकी डेट Allahabad University जारी करती है। इलाहाबाद डिग्री कॉलेज में ऑफलाइन एडमिशन होगा, यानी कि आपको कॉलेज में जाके एडमिशन लेना होगा जब इसकी कट ऑफ आएगी। चौधरी महादेव प्रसाद डिग्री कॉलेज की जो काउंसलिंग होती है वो ऑनलाइन काउंसलिंग यानी कि ऑनलाइन मोड में इसकी काउंसलिंग होती है, यानी कि सीएमपी के पोर्टल पे काउंसलिंग होती है। पीसीसी की जो काउंसलिंग होती है ये भी पूरा ऑनलाइन मोड में होती है, यानी कि इसकी भी जो काउंसलिंग है वो ऑनलाइन ही होगी, यानी कि तो यूजी कोर्स की काउंसलिंग है ऑनलाइन होगी, पीजी के भी ऑनलाइन होगी। एसपीएम डिग्री कॉलेज की भी जो काउंसलिंग है वो ऑनलाइन मोड में होती है, चाहे यूजी कोर्स हुआ चाहे पीजी कोर्स हुआ। इसके बाद अगर बात करें ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज की, तो इसकी भी जो काउंसलिंग होती है वो ऑनलाइन मोड पर ही काउंसलिंग होती है, यानी कि आपको ऑनलाइन वहां पे जाके काउंसलिंग घर बैठे बैठे करवाना पड़ेगा, बाद में फिजिकल वेरिफिकेशन होगा। इसके बाद जगत तारन गर्ल्स डिग्री कॉलेज की बात करें तो सबसे पहले आपको यहाँ पे आके फॉर्म लेना पड़ता है, फॉर्म रजिस्ट्रेशन करेंगे आप ऑनलाइन, फिर आप ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन करेंगे, ऑफलाइन आके काउंसलिंग करवाएंगे। ये जगत तारन डिग्री कॉलेज की बात है। इसके बाद राजेश टंडन महिला महाविद्यालय में ऑफलाइन ही काउंसलिंग होती है, साथ साथ ऑनलाइन की भी सुविधा आपको दी जाती है, लेकिन आप ऑफलाइन भी जाकर के जो लड़कियां हैं वहां पे एडमिशन ले सकती हैं। एस एस खन्ना डिग्री कॉलेज में ऑफलाइन फॉर्म जाके लेना पड़ेगा, offline counselling S S Khanna degree college में होती है, साथ ही साथ कुछ केसेज में ऑनलाइन की भी सुविधा दी जाती है, लेकिन एस एस खन्ना डिग्री कॉलेज में ऑफलाइन मोड पे काउंसलिंग होती है। आर्य कन्या डिग्री कॉलेज में भी आपको ऑफलाइन जाना पड़ेगा, यानी कि यहाँ पे कॉलेज जाना पड़ेगा और वहां पे काउंसलिंग करवानी पड़ेगी, यानी कि यहाँ पर भी ऑफलाइन मामला है। और हमीदिया गर्ल्स डिग्री कॉलेज में भी आपको वहां पे जाना पड़ेगा, साथ ही साथ आप वहां से कॉलेज से।